Hey guys, hope you are doing well. Welcome to agrisilvi. देखिए बहुत अच्छा खुशखबरी है 524 पोस्ट आ चुका है agricultural development officer and sub divisional agriculture officer और ये हरियाणा पीएससी का है okay Haryana public service commission का है। और सबसे मजेदार बात यह है कि बीएससी एग्रीकल्चर का कोई भी स्टूडेंट डाल सकता है फॉर्म, कोई भी स्टूडेंट मतलब ऑल इंडिया का कोई भी स्टूडेंट। सो जानते हैं एग्जाम स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए, हम इस, इसको कैसे प्रिपेयर करेंगे और कैसे इस तरह का एग्जाम को क्रैक करेंगे। So be attentive, be an optimist, let's start. Detail में जाने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट icar इंस्टीट्यूट जो कि हरियाणा में है, ये आपको जान लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये एग्जाम में आने का चांसेस 100% है। मैं आपको बता सकता हूँ कि एग्जाम में ये आएगा ही आएगा, तो इसको पहले रट लीजिए। Indian agriculture research institute regional station, ये तो करनाल हरियाणा में है, ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, सबको पता है। Central institute for research on buffaloes, ये भी हिसार है, हिसार में है, ओके, ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट में आएगा। National research centre on equines, equines आपको पता है ना, जो हॉर्स है, डोंकीज है, वो सारे के सारे इक्वाइंस में आते हैं। एक्चुअली इक्वाइंस मतलब क्या है ना, टेल होता है, जिनका बड़े-बड़े टेल होते हैं, ओके, वो इक्वाइंस में आते हैं। आपको पता होगा स्पाइनल कॉर्ड का, ह्यूमन बींग्स का स्पाइनल कॉर्ड का एंड को क्या बोलते हैं, कड़ा इक्विना। तो इक्विना क्यों बोलते हैं, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड का एंड टेल जैसा होता है, इसीलिए इक्विन बोलते हैं, ओके। तो इक्वाइंस वो भी हिसार हरियाणा में है। Central soil salinity research institute वो करनाल हरियाणा में है और ये बहुत अच्छा काम कर रहा है अभी। National dairy research institute Karnal Haryana में है, ये नंबर 1 रिसर्च इंस्टीट्यूट पे आता है। icar के जो सारे के सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट है वहां पे ये नंबर 1 आता है। और नेशनल ब्यूरो की बात करते हैं, national bureau of animal genetic resource Karnal Haryana में है। Indian institute of wheat and barley research वो भी हरियाणा में है। देखिए व्हीट एंड बार्ली, तो मैं आपको कुछ एग्रीकल्चर क्रॉप जो कि हरियाणा में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होता है, जैसे कि हरियाणा में व्हीट, राइस, बाजरा, ओके, ये तीनों सेरेल्स क्रॉप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होता है। आपको याद रखना है ये सेरेल्स क्रॉप जो मैंने तीन बताया वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होता है और इसको आपको ज़रूर पढ़ना है क्योंकि ये तो आएगा ही आएगा। एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर में तो ये आना चाहिए। व्हीट, राइस, बाजरा, ये तीनों को अच्छे से पढ़ के जाना। और मैं अपने वीडियोस में भी नेक्स्ट सब्सिक्वेंट वीडियोस में भी इसके बारे में डिटेल वीडियो लेके आऊँगा। ब्लैक ग्राम वो पल्सेस में आता है, ब्लैक ग्राम, काउपी। अभी ब्लैक ग्राम नहीं हो रहा है, कुछ साल पहले बहुत अच्छा ब्लैक ग्राम प्रोडक्शन होता था, अभी क्लाइमेट चेंज की वजह से शायद इतना ज़्यादा ब्लैक ग्राम प्रोडक्शन नहीं हो पाता। अभी तो रिसेंटली कटन भी हरियाणा में कल्टिवेटेड हो रहा है। तो जो भी एग्रीकल्चर रिलेटेड, रिलेटेड जो भी सवाल बन सकता है हरियाणा से रिलेटेड, मैं सब्सिक्वेंट वीडियो में आपके लिए लेके आऊँगा। पहले हरियाणा के डिटेल सिलेबस के लिए मैं वेट कर रहा हूँ, आप go to next slide and detail में समझिए क्या है सिलेबस, आपका एग्जाम स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का स्क्रीनशॉट मैंने लिया है, पूरा आपके सामने है ये।
सिक्सटीन सितंबर का ये नोटिफिकेशन आया है, डेट ऑफ पब्लिकेशन। और देख सकते हैं agriculture development officer administrative cadre, obviously public service commission कर रहा है तो, और जनरल का देख सकते हैं अनरिजर्व का 275 पोस्ट है, ओके। और हरियाणा का तो कुछ स्पेशल होगा पोस्ट, पर हम यहाँ पे स्पेशली बात करेंगे जो कि सारे के सारे एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए, ऑल इंडिया एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए हम बात करेंगे यहाँ पे। आज से आप फॉर्म भर सकते हैं, 16 सितंबर से फॉर्म भर सकते हैं। क्लोजिंग डेट आप देख सकते हैं अक्टूबर, ओके, अक्टूबर छः तारीख से पहले फॉर्म को भर दीजिएगा। और फी डिपॉजिट का लास्ट डेट देख सकते हैं। और ये है आपका ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे जाके आप सारे डिटेल्स पढ़ सकते हैं। पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, बीएससी एग्रीकल्चर का कोई भी स्टूडेंट ये फॉर्म भर सकता है, मतलब ऑल इंडिया कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, all India candidate eligible, okay for that. Then पैसे की बात कर लेते हैं। पैसा आज नॉर्मल आईबीपीएस एएफओ का जैसे फीस रहता है उसी फीस स्ट्रक्चर है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र से तो कम है, देख सकते हैं यहाँ पे जनरल कैटेगरी जो है वो इतना भर सकते हैं, okay. General all reserve category other state, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है other state, so other state candidate भी इसको भर सकते हैं। और देखिए आज we all know BSc agriculture होता है, इसका eligible minimum eligible criteria, so competition इतना ज़्यादा टफ नहीं होगा। जनरली आप एएफओ में या फिर बैंक ऑफ महाराष्ट्र में देखते होंगे, वेटनरी वाले भी जाते हैं, फॉरेस्ट्री वाले भी जाते हैं, हॉर्टिकल्चर वाले भी जाते हैं, पर यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर, सो इसीलिए इसको जरूर आपको भरना चाहिए क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा टफ नहीं होगा। तो सबसे ज़रूरी बात, हम इसको क्रैक कैसे करेंगे, प्रिपेयर कैसे करेंगे। सो देखिए, अभी तक तो पर्टिकुलर सिलेबस Haryana PSC के तरफ से नहीं आया है, ओके, पहले ये बात समझ लीजिए। पर कुछ अदर सोर्सेज से मैं कलेक्ट किया हूँ कि एग्जाम जो भी होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ओके, एंड उसमें चार पांच ऑप्शन जैसे होता है हमारे आईबीपीएस एएफओ में वैसा ही होगा, और mcq सेक्शंस होगा। देखिए, ये जो मैं डॉक्यूमेंट सब तैयार किया हूँ, ये जो चीज़ें इंफॉर्मेशन मैं लिया हूँ, कुछ ऐसे स्टूडेंट है Haryana PSC का, उनमें से मैं ये सारी चीज़ें कलेक्ट किया हूँ। और देखिए जो डिटेल एग्जाम पैटर्न वो आएगा, जब आएगा मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। आप अपडेट रहिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जो भी नया अपडेट आएगा मैं आपको बताते चलूंगा। तो फिर और एक फ़ायदा क्या है, और एक फ़ायदा यह है, आप जान सकते हैं जनरल स्टडीज भी आएगा। आज it is a PSC exam, ये बैंक ऑफ महाराष्ट्र जैसा नहीं है, ये बैंक नहीं है। सो एग्रीकल्चर के साथ साथ आपको जनरल स्टडीज भी प्रिपेयर करना पड़ेगा, और जनरल स्टडीज में ऑब्वियसली आपको बहुत सारी चीज़ें प्रिपेयर करना पड़ेगा। जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं जनरल स्टडीज उनके लिए तो कोई बात नहीं।
एग्रीकल्चर के साथ साथ आपको जनरल स्टडीज भी पढ़ना पड़ेगा। और अभी तक तो कोई भी डेट अनाउंस नहीं हुआ है, कोई एडमिट कार्ड का, कोई एग्जाम का, कुछ भी डेट अनाउंस नहीं हुआ है। तो मान के चलिए कि बहुत महीने आपके पास तीन चार महीने तो है, आपके हाथ में तीन चार महीने अभी है। सो यहीं से प्रिपेयर कीजिए और क्रैक कीजिए, ये पीएससी लेवल का जॉब है। ओके, ऐसा मान के चलिए पीएससी लेवल का जॉब। ओके।